प्यारे बच्चों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Ramadan tutorial में। madhyamik के physical science class 10 में जो हम लोगों ने physical science का पूरा कोर्स कंप्लीट किया है, इस फाइनल टाइम पे जब madhyamik एग्जामिनेशन इतना क्लोज है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा कि हम टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन स्टार्ट करें। ABTA का टेस्ट पेपर लॉन्च हो चुका है, मैंने इसके बारे में, अ, डेडिकेटेड वीडियो बनाया था, उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं ABTA का सजेशन जो 2020-2021 के लिए आया हुआ है उनका सॉल्यूशन। जिन चैप्टर को हम करने वाले हैं वो होने वाले हैं पूरा कोर्स, लेकिन आज करने वाले हैं chapter number 8.2 जिसका नाम है आयनिक एंड कोवेलेंट बॉन्डिंग। सबसे पहले मैं बता दूं, इसके अंदर में जो सेक्शन बनाए गए हैं वो शॉर्ट आंसर टाइप यानी 2 मार्क्स के क्वेश्चन जो कि पेज नंबर 936 में दिए गए हैं। पहले हम इनका सॉल्यूशन करेंगे। इसमें जो सेक्शन दिए गए हैं ए बी सी डी करके जे तक क्वेश्चन दिए गए हैं। मैं आज आपको ए से लेकर ई तक का सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। टेस्ट पेपर की सबसे पहली बड़ी लिमिटेशन होती है कि पेपर में ज़्यादातर पेपर बंगाली में होते हैं और सजेशन भी जो दिया गया वो बंगाली में दिया गया है। तो इन बंगाली के पेपर का सॉल्यूशन हम क्या करें? मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं ट्रांसलेशन करके लेके आऊँगा। मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में इन पेपर्स को ट्रांसलेट किया है, साथ ही साथ सॉल्यूशन भी मैं बताता हुआ चलूँगा। तो हमारे इस चैनल में आपको madhyamik के लिए जो भी प्रिपरेशन करनी है सारी चीज़ें मिल जाएंगी। स्पेशली इस ABTA का सॉल्यूशन जो कि ट्रांसलेटेड है इंग्लिश में और हिंदी में आपको मिलने वाला है। अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि madhyamik preparation 2021 के लिए हम आपको करवा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आ चुका है। Why is the term symbolic weight used instead of molecular weight in case of sodium chloride? Sodium chloride के केस में हम टर्म वेट को यूज करते हैं, मॉलिक्यूलर वेट नहीं। ऐसा क्यों? ये एक ऐसा क्वेश्चन है I think जिसका आंसर आपको किसी भी बुक में शायद ही मिले। समझाना चाहूंगा, इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। Sodium chloride do not exist as individual molecule, it has ionic bond, so it is appropriate to use symbolic weight, means simple weight, instead of molecular weight in case of sodium chloride. तो क्या जाना हम लोगों ने, सिंपल सा चीज है, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल के फॉर्म में सोडियम क्लोराइड नहीं मिलता है। अगर ये इंडिविजुअल मॉलिक्यूल के फॉर्म में मिले तब हम उसके साथ मॉलिक्यूलर वेट यूज करेंगे, और अगर ये इंडिविजुअल में नहीं मिल रहा है तो हम इसके साथ ये टर्म मॉलिक्यूलर वेट यूज नहीं कर सकते, तो हम इसके लिए सिंपली वेट यूज करेंगे। ये चीज इस तरह के क्वेश्चन सोडियम क्लोराइड के अलावा अगर किसी और में भी आते हैं तो एक्सप्लेनेशन सेम रहेगा कि ये इंडिविजुअल मॉलिक्यूल के हिसाब से एग्जिस्ट नहीं करते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। मैंने आज प्लान किया हुआ है इस सेक्शन में ए से लेके जे तक के अंदर में से 5 question A B C D E करवाऊंगा। ए नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन ये था। मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ना चाहूंगा।
अगला जो क्वेश्चन है स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, write the difference between the two properties of naphthalene and sodium chloride. आपको पता है इस टाइम पर पैरेलली हम दो सीरीज पर काम कर रहे हैं। एक ये abta का सॉल्यूशन जहां पर हम आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं, दूसरा एक और सीरीज हमारा चल रहा है जहां पर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं प्रीवियस ईयर का सॉल्यूशन। और आपको जान के काफ़ी अच्छा लगेगा कि ये सेम क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में भी दिया गया था। इससे क्या पता चल रहा है, abta यानी कि ऑल बंगाल टीचर एसोसिएशन जिन क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट समझता है वो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, और मैं आपको प्रीवियस ईयर का सॉल्यूशन ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा हूं, तो आप प्रीवियस ईयर को भी हमारे इस सीरीज के साथ जरूर फॉलो करें। क्वेश्चन है कि नैप्थलीन और सोडियम क्लोराइड में क्या डिफरेंस है, इनके प्रॉपर्टीज में क्या डिफरेंस है। दरअसल मैं समझाना चाहूंगा, नैप्थलीन और सोडियम क्लोराइड अगर आप इन दोनों चीजों को गौर करेंगे तो नैप्थलीन में कोवैलेंट बॉन्डिंग होता है और सोडियम क्लोराइड में आयनिक बॉन्डिंग यानी इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्डिंग, और यही इन दोनों का की फैक्टर होने वाला है डिफरेंस। इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें कि ये किस चैप्टर में बिलोंग करता है तो आपको कोई आइडिया नहीं मिलेगा जब तक कि आप इस नजरिए से ना देखें। तो क्या पता चला, सोडियम क्लोराइड जो है वो एक आयनिक बॉन्ड कैरी करता है और नैप्थलीन कोवैलेंट बॉन्ड। इसके बेसिस पर हम डिफरेंस तैयार करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, it has covalent bond naphthalene के केस में, so it is, it has a low melting point. दूसरे में कंपेरेटिवली हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा। तो ये एक डिफरेंस आया, क्यों? क्योंकि एक कोवैलेंट है, दूसरा आयनिक है। दूसरे पॉइंट पर आते हैं। दूसरा पॉइंट है नैप्थलीन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में सॉल्युबल होता है, जबकि अगर सोडियम क्लोराइड की बात की जाए तो हमें पता है सोडियम क्लोराइड कॉमन सॉल्ट होता है जो कि वाटर में सॉल्युबल होता है। तो ये वो सेकंड डिफरेंस था इस सेकंड क्वेश्चन में। तो आप लोगों ने इस, इस चीज को समझा सही तरीके से कि किस तरह से हम इन दोनों का डिफरेंस टेबल रेडी करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन सी नंबर कहता है, why can't ionic bonds be called natural और रियल बॉन्ड्स। जो आयनिक बॉन्ड्स है उनको हम नेचुरल या फिर रियल बॉन्ड्स क्यों कह, नहीं कह सकते? ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका आंसर किताब में कहीं ना कहीं छुपा हुआ रहता है और बच्चों को खोजने में काफ़ी तकलीफ होती है। मुझे लगता है टेस्ट पेपर की इस तरह के क्वेश्चंस का कलेक्शन अभी तक आप लोगों ने शायद ही किया होगा। चलिए इसका डिस्कशन कर लेते हैं। Ionic bonds are formed by outermost electron transfer. आपको पता है ना, आयनिक बॉन्ड की फॉर्मिंग जब होती है तो आउटर मोस्ट जो इलेक्ट्रॉन होता है कोई एक डोनेट करता है, दूसरा कोई इसे रिसीव करता है। This transfer generates electrostatic force alone which causes contradiction. Means आप जब ऐसा कर रहे हो कि एक आउटर सेल से इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर रहे हो तो यहां पर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आता है जो फंक्शन में आ जाता है, और ये इंडिविजुअली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, ये कभी एग्जिस्ट नहीं कर सकता इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की खुद से आ जाए।
तो ऐसा चीज अगर आपको आ रहा है तो एक कंट्राडिक्शन रेज हो रहा है, और ये कंट्राडिक्शन क्या प्रूव करता है कि ये इस तरह की बॉन्डिंग कोई नेचुरल बॉन्डिंग नहीं है, कोई रियल बॉन्डिंग नहीं है। तो ये एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि आयनिक बॉन्ड्स जो है, यानी जिसको हम लोग विद्युत संयोजी बंधन कहते हैं, वो नेचुरल या रियल यानी वास्तविक बॉन्ड क्यों नहीं कहलाते। क्वेश्चन नंबर सी का आंसर ये था। क्वेश्चन नंबर डी की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर डी हमारे स्क्रीन पे है, मैं इसका आंसर देना चाहूंगा, लेकिन मैं बता दूं साथ ही साथ ये पूरा PDF हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है। अगर आप चाहते हैं कि वेबसाइट से इन्हें डाउनलोड करना और इसके स्टडी करना, तो आप बिल्कुल जा सकते हैं हमारे वेबसाइट में, जहां से आप इसके स्टडी कर सकते हैं। सिंपल सा तरीका है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां क्लिक कीजिए, हमारे वेबसाइट पे जाइए और वहां से इसे डाउनलोड करके पढ़ना स्टार्ट कीजिए, अपनी स्टडी स्टार्ट कीजिए। ये सेम चीज़ हम अपने वेबसाइट के वेबसाइट में के साथ साथ हम अपने प्रीवियस ईयर के सॉल्यूशन सीरीज में भी कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने उनको देखना चाहता है तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए बढ़ते हैं सेकेंड लास्ट क्वेश्चन आज की तरफ। Why do electrostatic compounds conduct electricity in, uh, in dissolved और मोल्टेन स्टेट? तो जब कहते हैं कि जब डिसॉल्व्ड या मोल्टेन स्टेट में होता है तो इलेक्ट्रो जो हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक कंपाउंड्स है, जिसे हम लोग कह सकते हैं कि आयनिक कंपाउंड्स है, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाते हैं, क्यों? इस क्वेश्चन का सही आंसर है आयंस। इस पर भी हम लोगों ने अपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के कलेक्शन के दौरान काफ़ी डिस्कशन किया था, जहां पर मैंने आपको बार-बार बताया था कि अगर किसी इलेक्ट्रोस्टैटिक कंपाउंड या फिर कह सकते हैं इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड में करंट इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है तो इसके पीछे मेन रीजन होता है आयंस। आयनिक कंपाउंड्स इसलिए इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाते हैं क्योंकि उनमें आयंस फॉर्म होता है। यही तो क्वेश्चन है कि जो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक कंपाउंड है, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड है, वो इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट कर पाते हैं मोल्टेन स्टेट में या फिर डिसॉल्व्ड कंडीशन में जब वाटर में डिसॉल्व्ड होते हैं। इसका आंसर होगा कि जब ये डिसॉल्व्ड होते हैं या मोल्टेन कंडीशन में होते हैं तो ये आयंस फॉर्म करते हैं और आयंस की वजह से ये करंट इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करवा पाते हैं। आप लोगों ने नोटिस की होगी चार में से दो ऐसे क्वेश्चन जो हम लोगों ने प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी स्टडी किए हैं, और अगर आप बाकी सारे क्वेश्चंस को भी कर लोगे, बाकी हर ईयर के कर लोगे, तो बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में आपको बहुत क्लियर आइडिया मिलेगा। आज के लास्ट क्वेश्चन ई नंबर की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमसे कहता है why is the reaction rate of ionic compounds faster. Ionic compound पर एक क्वेश्चन है कि इसका जो रिएक्शन रेट है वो फास्ट क्यों होता है। इस क्वेश्चन का मैं आंसर एक्सप्लेन करना चाहूंगा, समझिएगा ध्यान से। Ionic compounds break quickly into ions, whereas covalent compounds doesn't have this property, so they take extra time to break. That is why the reaction rate of ionic compounds is faster. क्या समझा आप लोगों ने? आयनिक कंपाउंड्स के केस में ये इजीली ब्रेक हो जाते हैं, टूट जाते हैं आयंस में, जबकि अगर आप कोवेलेंट कंपाउंड में जाएंगे तो ये प्रॉपर्टी उनमें नहीं मिलती।
अब चूंकि आप सिंपली समझ सकते हैं आयंस ये जल्दी फॉर्म करेंगे तो इनका जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो भी बढ़ जाएगा, जबकि कोवेलेंट कंपाउंड के केस में जब इनके आयंस के फॉर्मेशन में ज़्यादा टाइम लग रहा है, अब ये आयन फॉर्मेशन में टाइम ज़्यादा क्यों लग रहा है, कम टाइम क्यों लग रहा है, इसके पीछे मेन रीजन है आयंस का फॉर्म होना। और आयंस फॉर्म होने में ज़्यादा टाइम क्यों लग रहा है, क्योंकि कोवेलेंट के दौरान शेयरिंग हो रही है, इलेक्ट्रोवेलेंट के दौरान शेयरिंग नहीं हो रही है, कोई एक डोनेट कर रहा है दूसरा रिसीव कर रहा है। तो इस तरह से हम लोग इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, जिसके बेसिस पर हम लोग फाइनली अपने इस क्वेश्चन के आंसर तक पहुंचते हैं। Thank you so much. मेरा नाम है मोहम्मद शाहबाज आलम, आप देख रहे हैं Ramadan Tutorial। बाकी videos के लिए हमारे वीडियो के एंड का इंतजार करें, जहां पर आपको हमारे बाकी सजेशंस मिल जाएंगे। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छा लगता है और आप चाहते हैं कि इस तरह के सीरीज़ पर हम और भी videos बनाएं, डेफिनेटली हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और हमारे प्रीवियस ईयर का सीरीज़ भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। डिपेंड करता है सब कुछ आपके रिस्पॉन्सेस पे, कैसा आप रिस्पॉन्स कर रहे हैं इन videos पर, उसी तरह से हम अपने इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। आपसे पूरी उम्मीद होगी कि आप इस सीरीज़ को अच्छे से पसंद करेंगे। अगर पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दें, नहीं पसंद आया वीडियो को डिसलाइक करें और मुझे बताएं वीडियो में क्या प्रॉब्लम्स है जिनको आप इंप्रूव करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then do take care.